नमस्ते दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। यदि आपको हमारी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ एक लाइक भी ज़रूर कर दें।
आज मैं आपके साथ ऐसी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, इसे आप सुबह सुबह नाश्ते में ले लेते हैं तो पेट तो भरेगा ही, इसके साथ साथ ये हमारे स्वास्थ्य के लिए भी बहुत ही लाभदायक होता है। इसे बच्चे, बड़े, बूढ़े सभी खा सकते हैं, सभी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है और बनाना तो इसे बहुत ही आसान है और खाने में इतना स्वादिष्ट ये लगता है कि घर के सभी लोग कटोरियाँ भर भर के खाना इसे पसंद करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इस सुपर टेस्टी और हेल्दी रेसिपी को हमने कैसे बनाया है और इसको बनाने के लिए हमें क्या-क्या चाहिए। इस रेसिपी के लिए रात में ही हमने 1 चम्मच खसखस को पानी में भिगो दिया है। इसे पोस्ता दाना या फिर पोपी सीड भी कहते हैं और भी बहुत सारे नाम हैं, तो आप लोगों को अगर पता है तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो देखिए ये इस तरह का होता है और ये खसखस बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, इम्यूनिटी बढ़ाता है, साथ ही ये तुरंत ऊर्जा प्रदान करता है। तो इसे हमने पूरी रात पानी में भिगो दिया था और अभी सुबह इसे हमें ये चाय वाली छन्नी से इस तरह से छान लिए हैं। और रात में ही हमने 10 से 12 बादाम लिए थे और उसे पानी में डालकर पूरी रात छोड़ दिया था। ये अच्छे से फूल चुके हैं। अब हमें बादाम को छील लेना है। तो बादाम को आप रात भर पानी में भिगोकर और छील कर खाइएगा तो इसकी तासीर ठंडी हो जाती है। तो आप बादाम का प्रयोग गर्मी में भी कर सकते हैं, यह आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा। तो बादाम और खसखस को हमें दूध के साथ पीस लेना है। अब यहाँ पर हमने एक छोटी कटोरी गेहूँ लिया है। इस गेहूं को हमने पहले अच्छे से धोकर और सुखाया हुआ है। आटा पिसवाने के लिए जो गेहूं तैयार करते हैं उसी में से हमने थोड़ा सा ले लिया है। अगर आपके पास धुला हुआ नहीं है तो आप अच्छे से गेहूं को पहले धो लें और 2-3 दिन धूप में सुखा लें, फिर लें। और यहाँ पर हमने एक कटोरी मखाना लिया है। ये मखाना भी हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो इस रेसिपी में जो भी चीज़ें हम इस्तेमाल कर रहे हैं ये सब चीज़ें हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो सबसे पहले हम मखाना को भूनेंगे। मखाना को भूनने के लिए एक पैन में हमने आधा छोटा चम्मच घी डाला है। घी जैसे ही गर्म हो जाए सारा मखाना को डाल दीजिए। गैस का फ्लेम लो कर दीजिए। धीमी आंच पर 3 से 4 मिनट भूनिएगा तो ये अच्छे से भुनकर तैयार हो जाता है। अब कैसे पता चलेगा कि मखाना भुन गया है? तो जब हल्का सा मखाना का कलर चेंज हो जाए और एक लेकर इस तरह से तोड़कर देखिएगा, जब ये आसानी से टूट जाते हैं और इसमें से अच्छी सी आवाज़ आती है तो समझ जाए कि मखाना बहुत ही अच्छे से भुन गया है। गैस का फ्लेम बंद करके और मखाना को अलग बर्तन में आपको निकाल लेना है।
और इसी पैन को हम अच्छे से पोंछ लेंगे, धोना नहीं है। और इसमें हम डाल देते हैं ये गेहूं। तो इसमें तेल घी कुछ भी नहीं डालना है, गेहूं को हमें ड्राई रोस्ट करना है। तो कुछ देर आप इसे भूनिएगा तो ये चटकने लगते हैं सारे। गेहूं को भी हमें धीमी आंच पर भूनना है। तो देखिए किस तरह से चटक रहे हैं सब। गेहूं को हमें धीमी आंच पर जब तक इसका कलर चेंज ना हो जाए तब तक भूनना है। लगभग हमने 4 मिनट धीमी आंच पर भूना है और देखिए इसका कलर बिल्कुल चेंज हो गया है। तो ये कच्ची वाली गेहूं है और जो भुने हैं तो वो देख सकते हैं आप अपने साइज से भी डबल हो गया है। तो इसी तरह से आप अच्छे से धीमी आंच पर गेहूं को भून लीजिएगा। तो देखिए कितना बढ़िया भुनकर तैयार हो गया है। गेहूं भुन चुका है। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं और इस सभी को एक प्लेट में निकाल कर और पूरी तरह से ठंडा होने देना है। जब ये पूरी तरह से ठंडा हो जाए तब इसे हम मिक्सी में डालकर पीसेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमने गेहूं को निकाल लिया है और इसे अच्छे से हम पहले ठंडा होने देते हैं। तो फैला दीजिए इस तरह से और ठंडा होने दीजिए। कुछ देर बाद देखिए पूरी तरह से ये ठंडा हो चुका है। तो लगभग 15 से 20 मिनट के लिए हमने छोड़ा था, इतने में ये अच्छे से ठंडा हो जाता है। तो अब एक मिक्सी का जार ले लीजिए और उसमें इस सभी को डालकर और मिक्सी में जार को लगाकर ज़रा सा रोक रोक के आपको मिक्सी को चलाना है और इसे दरदरा पीस लेना है। तो यहाँ पर हमने मिक्सी को रोकते हुए चलाया था और देखिए इस तरह से दरदरा पीस लिया है, बिल्कुल दाना दाना सा। इसमें थोड़े से मोटे मोटे टुकड़े भी हैं। तो एक इस तरह का जाली वाली छन्नी लीजिए और इस तरह से छान लीजिए आप। तो हमें इस रेसिपी के लिए गेहूं के जो मोटे टुकड़े हैं उसका इस्तेमाल करना है। बारीक जो यहाँ पर ये आटा जैसा गिर रहा है इसका इस्तेमाल हम इस रेसिपी में नहीं करेंगे। तो देखिए हमने अच्छे से छान लिए हैं, तो इसे ही हमें इस्तेमाल करना है। तो इसे हम एक बर्तन में अलग कर लिए हैं। तो देखिए कितना बढ़िया गेहूं का दाना तैयार हुआ है। तो आप मिक्सी को 10 से 15 सेकंड के लिए चलाइएगा, फिर रोकिएगा, तो इस तरह से तैयार हो जाता है। और यहाँ पर ये जो आटा है इसका हम किसी और दिन अलग रेसिपी बनाएंगे, तो वो हम आपको किसी और वीडियो में शेयर करेंगे। तो इसे हम संभाल कर रख देते हैं। अब गैस पर हमने एक कढ़ाई को गर्म होने दे दिया था। जब कढ़ाई हल्की गर्म हो गई तो उसमें हमने आधा छोटा चम्मच घी डाल दिया है। घी को अच्छे से गर्म कर लीजिए। जब घी गर्म हो जाए तो इसमें हमने जो ये गेहूं के टुकड़े तैयार किए हैं उसे डाल देना है और धीमी आंच पर बस 2 से 2.5 मिनट इसे हमें भूनना है। तो हमने गेहूं को पहले ही अच्छे से भून लिया है, तो इसीलिए ज़्यादा इसे भूनने की ज़रूरत नहीं है। और यदि आपके पास गेहूं नहीं है तो आप दलिया का भी इस्तेमाल इस रेसिपी के लिए कर सकते हैं। तो लगभग 3 मिनट हमने इसे धीमी आंच पर भून लिया है। अब इसमें हम दूध डाल रहे हैं। दूध हम यहाँ पर गाय का इस्तेमाल कर रहे हैं। आपके पास गाय का दूध है तो गाय का इस्तेमाल करें, या फिर जिस दूध में फैट कम रहता है वो वाला आप ले सकते हैं।
यहाँ पर हम 4 कटोरी के आसपास दूध डाल दिए हैं। जिस कटोरी से हमने गेहूं लिया था उसी कटोरी से हमने यहाँ पर 4 कटोरी दूध डाल दिया है। अब अच्छे से मिक्स कर दीजिए। अब इसमें हम डाल देते हैं थोड़ा सा दालचीनी का टुकड़ा। इसका फ्लेवर तो अच्छा आएगा ही इस रेसिपी में, और दालचीनी के बहुत सारे फ़ायदे होते हैं, तो इसीलिए थोड़ा सा भी ज़रूर डालें आप। और यहाँ पर हमने बादाम और खसखस को जो भिगोया था उसे दूध के साथ अच्छे से पीस लिया है। तो बिल्कुल बारीक करके पीसना है और मिक्सी के जार में अगर लगे हैं तो उसमें थोड़ा सा दूध डालकर और सबको अच्छे से धोकर निकाल लेना है, आपको कुछ भी बर्बाद नहीं करना है। तो देखिए ये भी तैयार हो गया है। लगभग 2 मिनट हमें गेहूं के दाने को पकाते हुए हो गया है। 2 मिनट बाद आपको ये बादाम और खसखस वाला पेस्ट डाल देना है। अब अच्छे से मिला लीजिए और धीमी आंच पे ही ढककर लगभग 6 से 7 मिनट पकने दीजिए। 6 से 7 मिनट में गेहूं अच्छे से पककर तैयार हो जाएंगे। तो हमने इसे लगभग 6 से 7 मिनट के लिए पका लिया है और यहाँ पर देख सकते हैं ये गाढ़ा भी हो गया है। दूध और गेहूं के दाने अच्छे से मिक्स हो गए हैं। तो धीमी आंच पर पकाइएगा और 1-1.5 मिनट बाद आपको चलाते रहना है, लगातार 7-8 मिनट के लिए नहीं छोड़ दीजिएगा। तो जब अच्छे से ये पक जाए तब इसमें आपको ये भुने हुए मखाना डाल देना है। घी में जो हमने मखाना भून के रखा था वही है। अब इसे डालकर अच्छे से मिक्स कर लीजिए। 7 से 8 मिनट बाद जब गेहूं अच्छे से पक गए तब इसमें हमने ये भुने हुए मखाना डाल दिया है। जो मखाना हमने घी में भून के रखे थे उसे डाल दिए हैं। अब यहाँ पर हम साथ में ही चीनी डाल देते हैं। तो हमने यहाँ पर आधी कटोरी चीनी डाली है। आप अपने टेस्ट के हिसाब से मीठा डाल सकते हैं। चीनी डालते समय भी ध्यान रखें गैस का फ्लेम धीमा ही होना चाहिए। तेज़ आंच पर चीनी डालेंगे तो दूध फट जाता है। चीनी की जगह आप गुड़ या फिर मिश्री का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने अच्छे से चीनी को घुल जाने दिया है। तो देखिए यहाँ पर गेहूं के दाने और दूध किस तरह से आपस में घुल मिल गए हैं। तो मखाना डालने के बाद अब फिर से इसे ढक दीजिए और 1.5 से 2 मिनट के लिए और पकने दीजिए धीमी आंच पे ही। लगभग 2 मिनट हमने धीमी आंच पर पका लिया है और गैस का फ्लेम बंद कर दिया है। गैस का फ्लेम बंद करने के बाद यहाँ पर हमने 4 से 5 हरी इलायची ली थी, उसे कूट लिया था बारीक करके और इसमें डाल दिए हैं। इलायची के पाउडर को अच्छे से मिक्स कीजिए और तुरंत ही ढक दीजिए ताकि इलायची के सारे फ्लेवर इसमें अच्छे से चले जाए। तो ये लीजिए हमारी सुपर टेस्टी और हेल्दी गेहूं की खीर बनकर तैयार हो गई है। कैसी भी कमजोरी, थकान, सुस्ती लग रही हो आपको, बस सुबह सुबह आपको एक कटोरी इसका ले लेना है। पूरे दिन आप एनर्जेटिक महसूस करेंगे, आपको थकान कमजोरी बिल्कुल भी नहीं आएगी। इसे आप बच्चे, बड़े, बूढ़े सभी को दे सकते हैं। आप इसे गर्म या ठंडा जिस तरह से मन हो आप इसे खा सकते हैं। अगर आप सर्दियों में बना रहे हैं तो गरम-गरम खाएं और गर्मियों में बना रहे हैं तो इसे थोड़ा फ्रिज में रखकर ठंडा करके खाएं। बहुत ही स्वादिष्ट लगता है खाने में।
टेस्ट के साथ साथ ये हमारे हेल्थ के लिए भी बहुत ही फ़ायदेमंद है। जो भी चीज़ें हमने इसमें इस्तेमाल किए हैं सारे हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो आप भी एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो और रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ एक लाइक कर दें। अब मिलती हूँ आप सबसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। यहाँ तक बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.